असलाम वालेकूम एप्रिवान विल्कम टूर चैनल इट एन रिपीड वाई याश्व एन राजी आज हम बनाएंगे एक साउथ इंडियन बैंगन का भरता जिसको बोलते हैं पच्चपुली अगर मैंने प्रोनुंशेशन गलत किया तो आप लोग कमेंट करके ज़रू बताना तो मैंने एक कढ़ाई पे सरसो का तेल ले लिया है और दो तीन बैंगन को छोटा-छोटा क्यूब शेप में कट करके उसको फ्राइ कर लेंगे अभी मैंने इसमें कुछ भी एड नहीं किया है मसाला बगेरा या नमक हमें ऐसे ही फ्राइ कर लेना है आप चाहो तो नमक एड भी कर सकते हो यह इपर देखे यह गोल्डन ब्राउन कलर का हो गया है मतलब हमारा जो बैंगन को फ्राइए वो रेडी है चलिए अभी मसाला प्रिप करते हैं इसके लिए मैंने यहां पर सरसो का सीड्स जो हता है सरसो का बीच बोलिया है और थोड़ा सा सूखी लाल मिर्च कि लिए है आप आपके स्पाइस लेबल कe g 뭐야 जादा कर सकते हो ज्यादा करोगे तो और भी कि ज्यादा अच्छा रहेगा स्पाइसइ स्पाइसिक और लास्ट में स्बाउ पत्ता करेंगे थोड़ा सब भून लेंगे ताकि वह बहुँत धोड़ा क्रिस्पी हो जाए फिर हम सारे चीजों को अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे ताकि ड्राइ सा पाउडर रेडी हो जाए अगर आप हमारे चैनल पर ने हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरू कर देना देखिए मसाला भी रेडी है अभी हम इसमें थोड़ा स धनिया कपता एड करेंगे और हमने जो बैंगन को फ्राइ करके रखा था वो पूरा एड नहीं करेंगे थोड़ा सा ही एड करेंगे मतलब चोटे-छोटे चॉप किया हूआ मतलब डाइस्टली चॉप किया हूआ पियाज और कांदा आप जो भी बोलते हो मैंने यहां पाथ सॉल्ट भी एड़ कर लिया है और इसको पूरा पेस्ट नहीं बनाना है थोड़ा सा गलाइन कर लेना ताकि मसाला अच्छे से मिक्स हो जाए बस थोड़ा सा ही ब्लीड्स कर लेना है देखिए है हमारा पूरा पेस्ट रेडी है जो बचा हुआ बैंगन था उसको भी हम इसमें कर जाएंगे और मिला लेंगे सारे चीजों को अभी इसमेंट करेंगे हम इंबली का पानी जो कि मैन इंग्रीडियन्स है इसके वज़े से यह डिस एक्दम मतलब क्या बता है खट्टा एक्दम खट्टा और तीखा तीखा बहुत मस्त लगता है इसको आप ऐसे भी का सकते ह बट राइस के काथ साथ खाने में तो एक अलग ही मज़ा है खट्टा खट्टा अब मैसे जिन लोगों को भी खट्टा खाना पसंद है वो लोग तो घर पे जरूर एक बार ट्राइ करें और मुझे कमेंट करके बताये कि आप लोगों को कैसा लगा ओके बबाई सी यू इन कर दो